अब यार यह है, फुरफूराश रीव के पीरजादा ने बड़ा हमला किया मम्ता बेलीकर उनका बड़ा हमला है। उन्हें कहा है कि दर असल टीम सी सिर्फ ठगने का काम काम कर रहmot लगा है। और मम्ता ने बंगाल के मुसलिमों को ठगा है। बीजेपी को रोकने के लिए टीमसी विकल्प नहीं है, सिर्फ इतना है नहीं, पहले दो चरण में बीजेपी को रोक नहीं पाई है, टीमसी ये भी दावा किया है, ममता के ड्रामे में ना फसने की बात भी कही है, अबास सिद्धिकी ने, तो आपको बता दें कि अबास सिद् इमसी जो दावे कर रही थी उस दावे में कहीं भी सफलता नहीं मिली और क्या कुछ का सुनता सुनाते हैं आपको इस वक्त अबास सिद्गी पीर जादा बास सिद्गी मौजूद है आज बहुत भावुक हुए प्रेस कॉन्फरेंस के दोरा आज आज आप भावुक भी हुए आपके आँखे तक भर आई सर्क वजह क्या मुझे डल लगड़ है हमारे बंगल खतम हो जाएगा इसलिए हमारे माबहें के जुद बचाने के लिए हम मिडिया बंदू को अनरोद कर रहे थे तब हमारे आशो में आशो आगाए आख में क्योंकि हम को हम चार है इस बंगल को मचाने के लिए जी एमसी के खिलाफ आजा आप बहुत आक्रमक भी नज़रा है दीदी को लेकर बहुत जूट बोला और ये गद्दार वाली बात अरे हम कौन जूट बोलने वाला हूं दीदी ने खुद बोल रहे जे मेरे पाटी में कुछ गद्दार अभी भी है मुझे सं चल दीजे ने ये जका घद्दार है इसको फोट माट दीजिए दूसरे जगा हम देदेंगे तो जिसको घद्दार कह रहे हैं गद्दार काम कैसे वोट देंगे गद्दार जितने की तो बंगल में दीदी ने लेका हैं, दीदी ने खोद बोला, जब बीजीपी के हथ पकड़े थे, किसी ने पोचा था, तब दीदी ने बोला है, बीजीपी तो अचुद ने, बीजीपी तो दोस्त है, सही उक्तु मोर्चा को लेकर थोड़े से लोग कन्फूज हैं, क्योंकि आप और कॉंग्रेस तो साथ में हैं नहीं, फिर कैसे कि इस कंफ्यूजन में वोट करें, सहीक तो मुर्चा करें, देखिए कंग्रेस हमारे साथ नहीं दिये हैं, हम इसके लिए बहुत दूख हैं, क्योंकि उसको देना चाहिए था इसी टाइम में, क्यों नहीं दे रहे हो कंग्रेस बोल पाएंगे, कंग्रेस के कुरिमी को जबाब देंगे, मगर कंग्रेस के कुरिमी को मचाने के लिए, कंग्रेस को हमारे साथ जुरे या ना जुरे, फिर भी इंसान के नाते हम चार है, जंग जुक्तम मुर्चा का सरकार बने, बहुत बहुत शुक्रिया अबास दिपांकर के साथ में शुयता बटा चार्या जी मीडिया दिपांकर के साथ में शुयता बंगाल की धरती ने आपको सांसत बनाया आप केंडर में मंत्री भारत की समिधान की सबब लेती थी बंगाल की धरती ने आपको दस वर्षों से मुख्य मंत्री बनाया भारत का समिधान की सबब लेकर के आपने मुख्य मंत्री पद की सबब ली लेकिन टीमसी के गुंडे बंगाल के अंदर भारत के आनमान और सान के प्रती तिरंगा को लहराने वाले कारेकरताओं की हत्या करते हैं निर्ममत्या करते हैं भारती जंता पार्टी के कारेकरता करता सुदर्शन प्रमानिक की हत्या भी टीमसी के गुंडों ने केवल इसलिए कर दी थी क्योंकि इन टीमसी के गुंडों के रास्ट द्रोही किर्टियों के खिलाप सिस्दर्शन प्रमानिक लगाता और अंदोलन कर रहे थे और नोंने देश की साधिनता दिवस के आउसर पर जब भारत के आनमानसान के प्रतीक भारत के चुरंगे को पहराने का प्रियास किया तो उनकी निर्मा मत्या कर दी गई लेकिन भाईयों बेनों आज हम सब आपको आस्वासन देने के लिए आये हैं आपका ये संघर्स ब्यर्थ नहीं जाने वाला है करें के गुंडे कान खोल कर करके सुनने कि उनके दिन अब समाप्त हो गए हैं अब उनकी गुंड़ा घृदी नहीं चलने वाली है दो माई को जैसे ही काउंटिन होगी चुन-चुन करके टे-म-सी के गुंडों को जो अराजटा फेला रहे हैं निर्दोस कारेकरताओं को मार रहे हैं भारती जन्ता पार्टी के 130 से भी कारेकरताओं की निर्मा मत्या होई है और इन कार्यकरताओं के निर्मा महत्या करने वाले इन गुंड़ों के खिलाब ऐसी कारवाई होगी कि इनकी आने वाली कई पीडिया गुंडागर्दी करना भूल जाएंगी पीडिया भूल जाएंगी गुंडागर्दी कैसे होती है और यही कहने के लिए आद मैं आपके बीच आया हूँ कि पहांद यहां पर मम्ता दीदी की रूटी दिकास में नहीं है और ना उनकी सानबूती यहां की मेलाओं के साथ, यहां के युवाओं के साथ, यहां के किसामों के साथ में है उनकी सान्वूती तो केवल और केवल गुंडा गुर्दी करने वाले भ्रस्ताचारी पत्तों के साथ में है रोहित बने हुए हमारे साथ रोहित का रुख कर लेते हैं देखें बहुत क्लियर है उत्तर प्रदेश मौडल का मतलब साथ दो पर है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंदरी ये बताना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह से उन्होंने क्राइम पर क्राइम के ग्राफ पर लगाम लगाया ना बंगाल में दरसल तोला वाजी, तुष्टी करण की सियासत और कहीं न कहीं गुसपैठियों की जो पूरी सड़ेंद्र की नीती रही न ये नीती बंगाल के विकास में सबसे वड़ा रोडा बनके रही अब बीजेपी ये कहती है खुद अगर योगी आदितनात यहां पहुं पूजा को लेकर भी ममता बैनोर जी पर प्रहर बोला उन्होंने कहा कि बंगाल में दुर्गा पूजा का जिक्र करते हुए साफतोर पे कहा कि देखे बंगाल में दुर्गा पूजा नहीं होने दी जाती है चार साल पहले यूपी में कावड यात्रा भी निकालने दी जाती दस वर्ष मंता दीदी को दिया लेकिन लोने बंगाल को क्या दिया गरीबी अराजकता अभिवस्ता भ्रस्ताचार गुंडागिर्दी तुष्टी करण परव और त्यवहारों पर आप लोग कोई कारेक्रम नहीं कर सकते हमारे परव और त्यवहारों को भी व्योधान डालने क कारे इनके द्वारा किया जाता है दुर्गा पूजा नहीं करने देते लक्षमी पूजा नहीं करने देते सर्फपी पूजा नहीं करने देते होली नहीं खेलने देते हर परव और प्यवहार में ब्योधान पैदा करते हैं ऐसा ही काम उत्तरब्रदेश में भी होता था आज तो तरप्रदेश में कावड यात्रा नी निकलती है दुर्गा पूजा भी होती है होली भी खेली जाती है और गुंडे सब गायब है पहले तो भाजपा काई बिरोध करती थी अब तो मंता दीदी बिरोध करते करते भग्वान राम का भी बिरोध करने लग गई है भाजपा जो कहती है सुख करके दिखा दिती है हम लोग कहते थे ना पहले कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे लोग कहते थे कि मंदिर कब बनेगा अब तो अयुध्या में पाँच अगस्त 2200 कृणान मंतरी मोदी जी ने अयुध्या में भग्वान राम के भव्य मंदिर के निर्मांड का सुवारम भी कर दिया है अयोध्या में भक्मार नाम का भव्य मंदिर के निर्माण का कारे हो रहा है मंदिर अयोध्या में बन रहा है देश की आस्ता का सम्मान हुआ है लेकिन मंता दीदी को कश्ट बंगाल में हो रहा है अयोध्या में मंदिर बनना चाहिए था कि नहीं बनना चाहिए था यह ना वो जीदि अच्छा काम किये है ना तो फिर दीदी को क्यों बुरा लग रहा है क्यों बुरा लग रहा है क्योंकि दीदी को ये सब अच्छा नहीं लगता है मंदिर बनना अच्छा नहीं लगता है दीदी मंदिर को अच्छा नहीं मानती है दीदी दुर्गा पूजा को भी अच्छा नहीं मानती है और चली सीधर रू करेंगे हावडा का आहट जहां मुख्यमंत्री योगी आदितिनाच चुनावी राली को संबोधित कर रहे हैं सीधी तस्वीरे अब आपकी टेलिविजन स्क्रीन पर भारी हुजूम लोगों का मुख्यमंत्री की इस राली में शिर्करत करते हुए उनके कारे करता सबर्थक और क्या कुछ अब इस मंच के जरीए केहते हैं किस तरीके से मंतदीदी पर प्रहर करेंगे वो तस्वीरे भी हम आपको दिखाएंगे लेकिन फिलाल आप देखिए कुछी सेकिंड में इस सभा की शिरुवात कुने वाली है और इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है वो आपको बिता दे आराम बाग की रैली में सीयम योगी ने बंगाल की किसानों का जिक्र भी किया उन्हेंने कहा कि दीदी किसानों तक केंदर का पैसा पहुंचने नहीं देती है साथी कहा कि दीदी की साहनुभूती सिर्फ गुंडों के साथ है किसानों के हित को लेकर ममता दीदी काम नहीं करती है क्या कुछ कहा सुनिए जरा यहां का किसान तिसले दोस वर्सों में हजारों किसानों ने आत्मत्या की है लेकिन दीदी यहाँ पर प्रधान मंतरी किसान सम्मान निधी का लाब नहीं देना चाहती किसानों को दीदी किसान भूती किसानों के साथ नहीं है दीदी किसान भूती युवाओं के साथ नहीं है दीदी किसान भूती तो आप महलाओं के साथ भी नहीं है दीदी की सांबुती केवल और केवल गुंडों के साथ में है अबिशेख बैनर जी अबिशेख बैनर जी ममता बैनर जी के भतीजे और बुगा भतीजे पर लेकर लगातार एक्सपोज होती जा रही है कट मनी, तोलाबाजी, अत्याचार, गुंडागर्दी, इसी के खिलाप ही बंगाल की जनता भोट देने वाला है तो तो करप्शन करने बालों की पाटी है उनकी भाईपो अभिशेक बानार जी बंगाल की सबसे बड़ा गुंडा है सबसे बड़ा तोलाबाज करने वाला बिक्ती है बंगाल की जनता की पाइसे को लूट के बाहर भेजने बाला सरगना है अभिशेक बानार जी उसके खिलाप बंगाल की जनता भोट देगा बिल्कुल जेल जाएंगे, इसको कोई निस्तार नहीं रहे इनको जेल ही जाना पड़ेगा और जेल जाएंगे ही